हेलो फ्रेंड, आज एक नया वीडियो फिर से डाल रहा हूँ आप लोगों के सामने में। दो तीन दिन का बाद ही वीडियो आ रहा है, काफ़ी सारा माल आने का बाद था, उसीलिए लेट हो गया वीडियो डालने में। तो आ गया है आपका सामने में कलेक्शन में, आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। आज चार पांच लोगों का पार्सल डिस्पैच मैंने करा दिया, उसको रिसीव भी सबको व्हाट्सअप कर दिया है। सब अपना अपना व्हाट्सअप ज़रूर एक बार चेक कर ले, ठीक है। तो आज का कॉइन आप लोग जो देख रहे हैं, बहुत ही अच्छा अच्छा कॉइन आया है और आप लोग वीडियो में ध्यान से देखते रहिए और अच्छे से दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत सारा आदमी का कमेंट्स आया था व्हाट्सअप में कि सर आप जूम करते क्यों नहीं हो। जूम तो मैं करता हूँ, लेकिन अगले वीडियो में शायद हमसे मिस हो गया था। ठीक है, मैं फिर भी कोशिश करता हूँ, लेकिन टाइम ज़्यादा हो जाता है बोल के मैं कम टाइम में ही कोशिश करता हूँ वीडियो ख़त्म करने का। ठीक है, टाइम भला ही लगे, आप लोग का रिक्वायरमेंट में रखता हूँ। तो आज का फर्स्ट कॉइन दिखाने जा रहा हूँ, parliament ten rupees bi metallic coin Hyderabad mint. Star mint mark होता है, देख लीजिए, ठीक है। Hyderabad mint ten rupees bi metallic coin parliament. मेरे पास फिलहाल ट्वेंटी पीस अवेलेबल है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है, तीन सौ रुपया पर पीस। ट्वेंटी पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। सबका सब बी यू एन सी कॉइन है, ठीक है, देख लीजिए। अगला कॉइन है Jagat Guru B U N C condition में एक रेयर सिक्का, एक single mint coin five rupees copper nickel में, ultra gem B U N C condition में आप लोग देख रहे हैं। ये देखिए, ये आपको मिलने जा रहा है, एक सब्सक्राइबर के माल है, लेकिन अभी भी ट्वेंटी पीस अवेलेबल है मेरे पास, तो आप लोग अपना ऑर्डर बुक कर सकते हैं। ये आपको मिलने जा रहा है सेवन हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है, सात सौ रुपया। अगला कॉइन जो है lala lajpat rai Hyderabad mint, ये भी काफ़ी कलेक्टेबल आइटम है और स्क्वायर कैटेगरी में आता है। Ten rupees bi metallic coin lala lajpat rai, ये आपको मिलने जा रहा है वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, एक सौ पचास रुपया। अगर कोई क्वांटिटी लेना है तो मेरे व्हाट्सअप में मैसेज कर सकता है और भी रीजनेबल प्राइस में आप लोग को मैं दिलवा दूंगा। सबका सब अल्ट्रा जेम बी एन सी कंडीशन में देख लीजिए। अगला कॉइन जो है पचास पैसा एफ एस एस में 2007 noida mint, last series का ये सिक्का है, पचास पैसा, देख लीजिए। ये मेरे पास फ़िलहाल टेन पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए वो ले सकता है। ये आपको मिलने जा रहा है फोर्टी रुपीज़, चालीस रुपया पर पीस के हिसाब से आपको मिलने जा रहा है। टेन पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए अपना ऑर्डर बुक करा सकता है।
अगला कॉइन जो है Netaji Subhash Chandra Bose 1997 Hyderabad mint. ये वेरी स्क्वायर सिक्का होता है, देख लीजिए, वेरी स्क्वायर सिक्का Hyderabad mint से। ए यू एन सी कंडीशन आप लोग का सामने में है, ठीक है। Netaji Subhash Chandra Bose 1997 two rupees copper nickel में। ये आपको मिलने जा रहा है चार सौ पचास रुपया पर पीस के हिसाब से। देख लीजिए कॉइन का कंडीशन एकदम साफ है, जैसा कंडीशन बोलूँगा वैसा कंडीशन ही आप लोग का सामने में जाएगा, आपका हाथ में ही जाएगा। मैं कंडीशन में भी लिख दिया हूँ, कोई हेराफेरी नहीं होगा, ठीक है। ए यू एन सी कंडीशन बोलूँगा तो ए यू एन सी ही जाएगा आपका पास, ठीक है। देख लीजिए फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है। मेरे पास फ़िलहाल ये फाइव पीस ही अवेलेबल है, वेरी स्क्वायर सिक्का, आने वाला टाइम में रेयर सिक्का है, ठीक है। आज अगर कलेक्शन में ऐड कर लीजिएगा, इसका अच्छा भी प्रॉफिट मिलने जाएगा। देख लीजिए फाइव पीस ही अवेलेबल है, सबका सब ए यू एन सी कंडीशन है, ठीक है। देख लीजिए ए यू एन सी कंडीशन है, फाइव पीस ही अवेलेबल है, फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है। अगला कॉइन जो है k kamraj five rupees copper nickel में B U N C condition में, ये Hyderabad mint का एक रेयर सिक्का है, देख लीजिए Hyderabad mint से है एक रेयर सिक्का। ये आपको मिलने जा रहा है थ्री हंड्रेड रुपीज़ में, बहुत ही कम प्राइस में आपको मिलने जा रहा है बी यू एन सी कंडीशन में गोल्डन लस्टर के साथ, ठीक है। एक्स्ट्रा फाइन में दो सौ रुपया में भी सेल हो रहा है एक एक वीडियो में एक्स्ट्रा फाइन में, ठीक है। फिलहाल बी यू एन सी है, तीन सौ रुपया बहुत ही कम प्राइस है। फाइव पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है, ठीक है। अगला कॉइन जो है ये भी काफ़ी कलेक्टेबल, काफ़ी वेरी स्क्वायर आइटम होता है। आने वाला टाइम में ये सब रेयर सिक्का है। Veer Durgadas F S S में one rupees two thousand three Hyderabad में, देख लीजिए पूरा बी यू एन सी कंडीशन में ये भी ट्वेंटी पीस ही अवेलेबल हो जाएगा, जिसको चाहिए मैसेज करके अपना ऑर्डर बुक कर सकता है। एक दो पीस लीजिएगा तो फोर हंड्रेड, ठीक है। अगर क्वांटिटी कोई लेता है तो थ्री हंड्रेड एट्टी रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है, तीन सौ अस्सी रुपया में अगर टेन पीस कोई एक साथ लेता है तो ये प्राइस आपको लगेगा, ठीक है। अगला कॉइन जो है mother's health and child health, एक noida mint, देख लीजिए एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन में आप लोग का सामने में है। ये आपको मिलने जा रहा है नाइन हंड्रेड रुपीज़ में, एक ही पीस अवेलेबल है। मेरा कलेक्शन का था तो निकाला है, इसलिए मैं वीडियो में सेल कर दे रहा हूँ। नाइन हंड्रेड में आपको मिलने जा रहा है, एक ही पीस ही अवेलेबल है, बहुत ही अच्छा कंडीशन है, देख लीजिए। ऐसा कंडीशन में मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। मेरा पीछे का माल था, उठाया हुआ था, उसीलिए आपको यही प्राइस में मिल रहा है। यही प्राइस में अभी ख़रीद के मैं बाई करने जाऊंगा तो कम से कम हमको बारह सौ रुपया में सेल करना पड़ेगा, देख लीजिए।
ठीक है, एक्स्ट्रा फाइन प्लस, एक ही पीस अवेलेबल है नाइन हंड्रेड रुपीज़ में। एक कॉइन है k kamraj Bombay mint से, देख लीजिए गोल्डन लस्टर के साथ, ये भी एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में मैं बोलूँगा, ठीक है। ये आपको मिलने जा रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, एक ही पीस अवेलेबल है, एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज करके अपना ऑर्डर बुक करा सकता है, ठीक है। अगला कॉइन जो है br Ambedkar Hyderabad mint, ये भी वेरी स्क्वायर सिक्का, रेयर सिक्का ये पकड़ के चलिए, ठीक है। <clears throat> ये कंडीशन है आपका ए यू एन सी, देख लीजिए ये यू एन सी कंडीशन है, ये आपको मिलने जा रहा है टू फिफ्टी, दो सौ पचास रुपया में आपको मिलने जा रहा है। एक ही पीस ही अवेलेबल है, इसका भी टू पीस बोलिएगा तो मैं अवेलेबल नहीं करा पाऊँगा। ये सब मेरा कलेक्शन का था, सब एक एक पीस पड़ा हुआ था बोल के मैं लगा दिया हूँ, कम प्राइस में आपको मिल जा रहा है, टू फिफ्टी में आपको मिलने जा रहा है Hyderabad में B R Ambedkar one rupees copper nickel में। अगला कॉइन जो है फर्स्ट वार एफ एस एस में, ये भी काफ़ी कलेक्टेबल आइटम है और रेयर आइटम है। First war five rupees F S S में बी यू एन सी कंडीशन में आपको मिलने जा रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में। तो मेरे पास फ़िलहाल फोर पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है, फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। अगला कॉइन जो है वन रुपीज़ डब्बू कॉइन 1962 कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता में B U N C coin है, देख लीजिए एकदम कंडीशन क्या है नहीं है आप लोग का सामने में, मैं पूरा एकदम जूम करके करके धीरे से आपको दिखा रहा हूँ कि आप लोग देख लीजिए, देख लीजिए 1962 B U N C condition में कलकत्ता में एक रेयर सिक्का ये आपको मिलने जा रहा है वन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ में। एक ही पीस ही अवेलेबल है, ये आपको चौदह सौ रुपया में मिल, मिलने जा रहा है, एक ही पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए अपने मैसेज कर सकता है। अगला कॉइन जो है <clears throat> one rupees two thousand four Bombay mint, एक रेयर सिक्का, ये है कंडीशन है, मैं पूरा लिख दिया हूँ पूरा कंडीशन ए यू एन सी, ठीक है, ए यू एन सी कंडीशन है, एक रेयर सिक्का two thousand four Bombay mint one rupees cross coin, देख लीजिए एकदम कंडीशन एकदम पूरा वीडियो में मैं जूम करके दिखा रहा हूँ क्या है नहीं है, आप लोग पूरा ओपनली देख लीजिए कि क्योंकि एक एक आदमी व्हाट्सअप करके बोलता है ये सर पिक शेयर करिए, फिर हमको माल निकालना पड़ता है, फिर पिक शेयर करने में काफ़ी टाइम भी लगता है, ठीक है, जवाब देने में भी सुबह बोलता है तो रात हो जाता है, ठीक है। तो आप वीडियो में एकदम इत्मीनान से धीरे से देख लीजिए क्या कंडीशन है नहीं है, ठीक है। A U N C condition 2004 Bombay में आपको मिलने जा रहा है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में, सोलह सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है, ठीक है। ये मेरे पास फ़िलहाल टू पीस ही अवेलेबल है, दोनों का दोनों ए यू एन सी कंडीशन में है, सेम प्राइस है सोलह सौ रुपया। टू पीस अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है, एक रेयर सिक्का। अगला कॉइन जो है two rupees two thousand four Calcutta mint, ये भी एक रेयर सिक्का, एक्स्ट्रा फाइन प्लस, मैंने कंडीशन पूरा लिख दिया है, क्या कंडीशन है नहीं है देख लीजिए। Extra fine plus 2004 Calcutta mint rare सिक्का, देख लीजिए, देख लीजिए क्या है नहीं है, पूरा ओपनली वीडियो में देख लीजिए। इसका प्राइस होने जा रहा है बारह सौ रुपया, one thousand two hundred rupees में आपको मिलने जा रहा है, बारह सौ रुपया में। और भी एक तो है कलकत्ता मिंट 2004, ये कंडीशन है ए यू एन सी, देख लीजिए ए यू एन सी देख लीजिए 2004 कलकत्ता मिंट, एक रेयर सिक्का टू रुपीज़ कॉपर निकल में, देख लीजिए। ए यू एन सी कंडीशन ये आपको मिलने जा रहा है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, पंद्रह सौ रुपया में ये आपको मिलने जा रहा है एक रेयर सिक्का। अगला कॉइन जो है शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज, Hyderabad mint, इसका कंडीशन है लस्टर यूएनसी, देख लीजिए पूरा लस्टर है, गोल्डन लस्टर है, लस्टर यूएनसी कॉइन है। ऐसे करके बहुत कम कम लोग ही आपको दिखाता है, ठीक है ना, कंडीशन वगैरह लिख के बोल के, ठीक है, देख लीजिए लस्टर यूएनसी कॉइन है, छत्रपति शिवाजी महाराज, एक रेयर सिक्का, ठीक है, देख लीजिए। ये जो अशोक लाइन में जो जो घिसा है ना, ये मिंट का तरफ से एक एरर है, हर कॉइन में आपको दिखने का मिलेगा, बहुत कम कॉइन में सब नज़र आता है, बहुत कम, लेकिन एक घिसते एक कॉइन बनते बनते थोड़ा प्लेन हो गया डाइस, ठीक है ना, तो इसीलिए एक एरर हो गया। ये हर कॉइन में आपको दिखने मिलेगा, ठीक है, इसके लिए घबरा घबराना नहीं है। देख लीजिए इसका प्राइस होने जा रहा है आपको वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, पंद्रह सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है एक रेयर सिक्का छत्रपति शिवाजी महाराज। ये भी और एक है, टू पीस ही अवेलेबल है, लस्टर यूएनसी, दोनों का सेम प्राइस है और सेम कंडीशन है, ठीक है, देख लीजिए सेम प्राइस है, सेम कंडीशन है, पंद्रह सौ रुपया में। तो अगला कॉइन जो है टू रुपीज़ कॉपर निकल में, ये भी एक काफ़ी कलेक्टेबल, काफ़ी रेयर आइटम होता है, देख लीजिए एकदम कंडीशन यह है एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन, ठीक है। ये आपको हल्का सा वाइट वाइट नज़र आ रहा होगा, ठीक है ना। तो ये एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन 1992 देख लीजिए, 1992 noida mint, एक रेयर सिक्का, ठीक है। इसका आपको मिलने जा रहा है थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है, इकतीस सौ रुपया में, थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिलने जा रहा है एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में 1992 noida mint टू रुपीज़। और एक तो है टू रुपीज़ में 1992 noida mint टू रुपीज़। यह है एक्स्ट्रा फाइन प्लस, ठीक है, वो है एक्स्ट्रा फाइन, यह है एक्स्ट्रा फाइन प्लस। आप ए यू एन सी भी समझ सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए क्या है कंडीशन, आप लोग देख लीजिए सामने में। इसका प्राइस होने जा रहा है फोर थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, चार हज़ार रुपया में आपको मिलने जा रहा है फोर थाउजेंड रुपीज़ में एक रेयर सिक्का two rupees nineteen ninety two Noida mint, ठीक है। जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। तो अगला कॉइन जो है five rupees two thousand seven F S S में क्रॉस कॉइन, ठीक है, देख लीजिए। सत्य में जाते तब भी बहुत ही साफ आ रहा है, एक एक कॉइन में ये सत्य में जाते क्लियर नज़र नहीं आता है, ये तब भी दिख रहा है, सत्य में जाते पूरा क्लियर है, ठीक है ना। देख लीजिए two thousand seven five rupees F S S में क्रॉस कॉइन, एक रेयर सिक्का, इसका मिलने जा रहा है आपको फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, पाँच हज़ार पाँच सौ में आपको मिलने जा रहा है। एक ही पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। अगला कॉइन जो है ten rupees bi metallic coin ultra gem B N C condition में। ऐसा कंडीशन में बहुत ही मुश्किल से मिलता है, ठीक है। इसका कंडीशन बहुत ही होता है, यू एन सी बोल के आपको बी यू एन सी भेज देगा, ऐसे भी बहुत सारा होता है, ठीक है। लेकिन मैं जो कंडीशन बोलता हूँ वही कंडीशन ही आप लोग का पास जाता है, जो पुराना है वो सबको पता है, जो नया के लिए आप समझ लीजिए, ठीक है। ये अल्ट्रा जेम बी यू एन सी कंडीशन में 2005 noida mint cross coin ten rupees bi metallic coin, एक noida mint, एक रेयर सिक्का, देख लीजिए। ये आपको मिलने जा रहा है टू थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ में, अट्ठाईस सौ रुपया में आपको मिलने जा रहा है। ये जो कंडीशन है ना, ये अगर थ्री थाउजेंड में भी आसानी से एक एक वीडियो में सेल हो जाएगा, लेकिन मेरे प्राइस हर टाइम ही कम में कोशिश करता हूँ लगाने के लिए, तो इसीलिए एकदम रिजनेबल प्राइस में आया है तो रिजनेबल प्राइस ही मैं लगा दिया हूँ, ठीक है। एक ही पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। अल्ट्रा जेम बी एन सी कंडीशन में आपको मिलने जा रहा है अट्ठाईस सौ रुपया में।
तो अगला कॉइन जो है two rupees F S S में Indian air force B U N C condition में ये आपको मिलने जा रहा है टू थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। टू पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। इसका market price three thousand, three thousand two hundred में भी कोई कोई वीडियो में सेल हो रहा है। Two piece B N C condition में टू थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ में इंडियन एयरफोर्स आपको मिलने जा रहा है, एक रेयर सिक्का। तो आज का वीडियो का लास्ट कॉइन टेन रुपीज़ आज़ादी का अमृत महोत्सव 2021 noida mint, देख लीजिए। टू पीस ही अवेलेबल है, ten rupees by metallic coin, एक रेयर सिक्का ये आपको मिलने जा रहा है एट हंड्रेड रुपीज़ में, आठ सौ रुपया पर पीस के हिसाब से आपको मिलने जा रहा है। टू पीस ही अवेलेबल है, जिसको चाहिए मैसेज कर सकता है। तो ठीक है, आज काफ़ी सारा अपना ऑर्डर देख लिया है। और एक बात मैं बोल दिया, बोल दे रहा हूँ लास्ट बात में, मेरा नंबर शायद कुछ गलती से, मेरा गलती नहीं है एक्चुअली, चलते चलते अचा-, अचानक ही नंबर कट गया है, कोई किसी का कॉल आ रहा भी नहीं और किसी का कॉल जा रहा भी नहीं। फिर से ये नंबर में क्यों हुआ है मेरे को खुद पता नहीं चल रहा है, ठीक है ना। लेकिन मैं वाईफाई कनेक्ट करके आप लोग से चैट कर पाऊँगा, लेकिन कॉल शायद नहीं लग सकता है। मैं कल ऑफिस जाके इन नंबर को थोड़ा चेक इन करवा के चालू करने के लिए पूरा कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। तो आप लोग व्हाट्सअप में ही अपना ऑर्डर भेजते रहिए, जैसे कि ऑर्डर भेजते हैं, ठीक है। तो मैं शायद साढ़े दस ग्यारह बजे मैं निकल जाऊँगा ऑफिस के लिए, इस नंबर के लिए ख़ास तौर से। तो आते आते शायद दो एक बज जाएगा, तो उसके बाद फिर आप लोग से मैं रिप्लाई दे पाऊँगा, ठीक है। तो इसलिए मैं वीडियो में बोल दे रहा हूँ लास्ट एंडिंग में, ठीक है। शायद कोई हैक कर लिया होगा, कोई जो भी हो गया हो गया हो गया, ठीक है ना। तो मैं ऑफिस में जाके ही पता कर पाऊँगा, ठीक है। तो नंबर यही रहेगा, कोई टेंशन होने का बात नहीं है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।